Hello everyone, welcome again in our YouTube channel. हमारी इस वीडियो के अंदर आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट खुशखबरी आप सबके लिए। राजस्थान नर्सिंग काउंसिल आरएनसी के थ्रू जो ये लेटर भेजा गया है इससे रिलेटेड। देखिए इसमें, इस लेटर में क्या लिखा गया है और किन किन स्टूडेंट्स को, किन किन कैंडिडेट्स को इसका फ़ायदा होने वाला है, पूरी जो इन्फॉर्मेशन है आपको इस वीडियो के अंदर दी जाएगी। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जिनको इस जो ये लेटर आया है इससे रिलेटेड समझ में नहीं आ रहा कि क्या है ये लेटर और किस टाइप से आपका को, आपको कौन सा बेनिफिट मिलेगा इस लेटर से। तो देखिए इसी से रिलेटेड हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं इस वीडियो के अंदर। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि चैनल पर डेली की डेली नर्सिंग से रिलेटेड हर एक टाइम की time to time daily updates डालते हैं, ताकि आप किसी भी नोटिफिकेशन से वंचित ना रहें, ताकि आपको हर एक अपडेट सबसे पहले मिले। तो देखिए राजस्थान नर्सिंग काउंसिल द्वारा ब्रिज कोर्स प्रशिक्षण संचालन हेतु स्टडी सेंटर के लिए सहमति पत्र चाहने बाबत, ठीक है। तो आरएनसी ने ये ब्रिज कोर्स से रिलेटेड लेटर लिखा है। अब ये लेटर किन को लिखा है? समस्त प्रधानाचार्य राजकीय एवं निजी क्षेत्र में संचालित समस्त नर्सिंग स्कूल और नर्सिंग कॉलेज, जितने भी राजस्थान में जितने भी नर्सिंग कॉलेज है, नर्सिंग स्कूल है, उनके प्रिंसिपल्स को ये लेटर लिखा गया है। ये लेटर लिखा गया है ब्रिज कोर्स से रिलेटेड। देखिए अभी जो कैंडिडेट्स Rajasthan CHO में सेलेक्ट होंगे तो उनके लिए ये बहुत बड़ी खुशखबरी है कि अभी शीघ्र तीन दिन के अंदर ही आपकी जैसी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होती है उसके जस्ट बाद ही जैसे ही फाइनल लिस्ट आती है आपका जो ब्रिज कोर्स है वो स्टार्ट करने की जो एनएचएम है वो तैयारियां कर रहा है, ठीक है। आरएनसी उसकी तैयारियां कर रही है अभी से ही। तो इस लेख के अंदर क्या लिखा गया है, राज्य सरकार के निर्देशानुसार राजस्थान नर्सिंग काउंसिल जयपुर द्वारा bridge course in community health nursing का संचालन किया जाना है। इस कोर्स हेतु राजस्थान नर्सिंग काउंसिल के द्वारा प्रशिक्षण हेतु उपयुक्त पूर्ण सुविधाओं, कुछ सुविधाएं इन्होंने दी हैं, ये सुविधाएं तो देखिए अगर ये सुविधाएं कोई भी इंस्टीट्यूशन, कोई भी स्कूल जो नर्सिंग स्कूल है, कोई भी कॉलेज अगर पूरी करता है तो वो तीन ही महीने, तीन ही दिन के अंदर बता दे, ठीक है, वापस ये लेटर भिजवा दे। तो देखिए लगभग साठ विद्यार्थियों के लिए सीट होनी चाहिए, वहाँ पे लैब होनी चाहिए, क्लासरूम होना चाहिए। सिक्स मंथ का जो पूरा उनका रहने का, खाने के लिए बिजली का, टॉयलेट की अच्छी सुविधा होनी चाहिए, क्लिनिकल अनुभव हेतु चिकित्सालय सुविधा होनी चाहिए, प्रशिक्षणार्थियों के शिक्षण हेतु अनुभवी MSc nursing, BSc nursing, post basic BSc nursing उचित अनुपात में फैकल्टी होनी चाहिए, टीचिंग और नॉन टीचिंग फैकल्टी होनी चाहिए, कोविड के नियमों का पालन होना चाहिए, संस्थान के निरीक्षण में छात्रावास के निरीक्षण पश्चात छात्र आवंटित किए जाएंगे, ठीक है। जिस भी संस्थान में अच्छे से रहने की, खाने की और जो भी आपका जो सिक्स मंथ का ब्रिज कोर्स है उसके करवाने की अगर ये सारी बिंदुओं पर अगर कोई भी इंस्टीट्यूशन खरा उतरता है तो वो सहमति पत्र दे सकते हैं, ठीक है, ताकि कोर्स का संचालन नियमित समय पर किया जाए। शपथ पत्र निजी संस्थान द्वारा ही भिजवाया जाए। हर एक संस्थान को अलग अलग से अपना अगर कोई भी इन क्राइटेरिया को फुलफिल करता है तो वहाँ पे आपके ब्रिज कोर्स की प्रिपरेशन अभी से स्टार्ट कर दी गई है। तो देखिए इसमें ये शपथ पत्र में बताया गया है, इस टाइप का शपथ पत्र जो कॉलेज का संस्थान है उसको लिखना है। हाँ, तो देखिए इस टाइप से आपका जो आरएनसी है वो प्रिपेयर कर रहा है अभी से ही आपके ब्रिज कोर्स के लिए। तो ये देखिए कि आप जल्द ही CHO के रूप में ब्रिज कोर्स करके और जल्द ही आपका जो सारी की सारी प्रोसेस है सिलेक्शन की वो कंप्लीट की जा रही है। इससे रिलेटेड अगर कोई भी नोटिफिकेशन आती है तो इन फ्यूचर हम आपको ज़रूर प्रोवाइड करवाएंगे। अगर आपका अभी भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड भी कोई भी डाउट है तो आप हमारे नीचे दिए गए थंबनेल में नंबर से कांटेक्ट करके अपना जो डाउट है वो क्लियर कर सकते हैं। I hope काफ़ी स्टूडेंट्स को हेल्प हुई होगी आज जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कोई भी प्रॉब्लम आ रही थी। तो बने रहिए Cardium नर्सिंग के साथ एंड चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.